नमस्कार दोस्तों, ntv motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, सोना हम सभी के जीवन में बहुत ही आवश्यक है। हम सब सोने के लिए रात का समय उपयुक्त मानते हैं और अक्सर उसी समय सोते हैं जब हम अपने सारे कामों को निपटा लेते हैं। लेकिन इसी बीच कई सारे ऐसे काम होते हैं जो कि आपको रात में सोने से पहले कर लेना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें, पति पत्नी से जुड़े और बाकी सभी कामकाज रात में सोने से पहले कर लेना बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसी के साथ ही आज हम आपको ऐसा एक काम भी बताएंगे जो देर रात तक कभी नहीं करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ कामों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, दोस्तों, प्रेम संबंधों के लिए वैसे भी समय कोई भी निर्धारित नहीं किया गया है, लेकिन खास तौर से रात का समय इस काम के लिए अशुभ माना जाता है। आपको बता दें कि प्रेम की लालसा और इच्छुक भावनाएं रात 12 बजे से सुबह 6 बजे तक बढ़ती हैं और आनंद भी कई गुना मिलता है। लेकिन 12 बजे से दो बज के पचास मिनट तक प्रेम संबंध बनाने चाहिए और इसके बाद का समय इन कामों के लिए बहुत ही अशुभ माना जाता है। ऐसी गलती आप कभी ना करें। जितना जल्दी हो सके प्रेम संबंध बनाने के लिए 3 बजे से पहले ही कर लेना चाहिए, इसके बाद कभी भी नहीं, अन्यथा परिणाम बहुत भयंकर हो सकते हैं, क्योंकि सुबह 3 बजे के बाद का समय शुभ मुहूर्त माना जाता है। ऐसे समय में भगवान की आराधना की जाती है, ना कि इन कामों के लिए। इसीलिए हमेशा सतर्क रहें। नंबर 2, दोस्तों, बड़े बुजुर्गों ने इस बात को कई बार दोहराया है कि रात में सोने से पहले हाथ पांव और मुंह धो लेना चाहिए, नहीं तो खतरनाक नकारात्मक ऊर्जा के संपर्क में आने पर व्यक्ति बीमार पड़ सकता है। ऐसे में आपके ऊपर दोष लगते हैं। बगैर हाथ धोकर अगर आप बिस्तर पर लेट जाते हैं तो पूरे घर में बीमारी को बढ़ावा देने के बराबर है, इसीलिए हो जाएं सतर्क। नंबर 3, दोस्तों, एक सुखी जीवन जीने के लिए हमेशा परिवार को इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि रात को सोने से पहले आपको दूध जरूर पीना चाहिए और ये काम आप सोने से आधा घंटा पहले ही कर लें। रात के समय रोजाना हल्का गुनगुना दूध पीना शरीर के लिए अमृत के समान माना जाता है, इसीलिए आप बिना दूध पिए ना सोएं, क्योंकि इससे शरीर को जरूरी पोषक तत्व मिलते हैं।
नंबर चार, दोस्तों आप सोने से पहले अपने दिन भर का आकलन कर लें। आज आपने क्या किया, कितना किया, क्या गलत किया, क्या नहीं करना चाहिए था, ये सब बातें रोजाना सोने से पहले अपने पूरे दिन का आकलन करना बुद्धिमत्ता कही जाती है। इससे आपको अपनी गलतियों और बुराइयों का पता चलता है, इसीलिए आप यह काम जरूर करें और फिर सुबह की शुरुआत ठीक तरह से करें। नंबर पाँच, दोस्तों विज्ञान ने पूरी तरह से दावा कर दिया है कि अगर बीमारियों को घर से दूर भगाना है तो रात के झूठे बर्तन और नल से टपकता हुआ पानी कभी किचन में ना होने दें। ऐसा करने से भयानक कीड़े मकोड़ों का बसेरा हो जाता है। बर्तनों पर अपनी बीमारियों की छाप छोड़ जाते हैं, जिसके कारण पूरा घर बीमारी की चपेट में आ जाता है। पैसा भी पानी की तरह बह जाता है। इसीलिए हो जाएं सतर्क और हमेशा ध्यान रखें कि बहता हुआ पानी और किचन में झूठे बर्तन कभी ना छोड़ें।
दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my video.